तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम ओपन करते हैं एक्सेल। तो एक्सेल को ओपन कर रहे हैं, तो ये ओपन हो गया, देखिए आपके सामने। तो फ्रेंड्स इस तरह का शो करेगा। तो आप क्या कीजिए कि यहाँ पर पहले तीन कॉलम को, रो को सिलेक्ट कर लीजिए और जहाँ तक आपको ले जाना है, जैसे बारह, तो मैं यहाँ से बारह ले लिया। बारह लेने के बाद आप यहाँ से क्लिक कीजिए और मार्च सेल पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर जो आपको हेडिंग टाइप करना है आप टाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हेडिंग लिख लेता हूँ सैलरी, बड़े अक्षरों में लिखता हूँ S A L A R Y salary limited. तो Salary Limited Company में लिख लिया और यहाँ पर आपको जो हेडिंग देना है सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद में आप, आप यहाँ से फुल स्क्रीन बाहर क्लिक कीजिएगा, फिर इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आप सेंटर में क्लिक कर लीजिए, फिर इस पर सेंटर पर क्लिक कर लीजिए और इसका जो साइज है वो साइज को यहाँ से सेलेक्ट करके और अपने ज़रूरत के अनुसार जितना बड़ा करना है आप बड़ा कर लीजिए। तो बड़ा हो गया, अब बोल्ड कर लेता हूँ, बोल्ड हो गया। इटैलिक करना है इटैलिक कर लीजिए, अंडरलाइन करना है अंडरलाइन कर लीजिए, कलर चेंज करना है इस पर आप कलर चेंज कर लीजिए, जो कुछ भी करना है आप यहाँ से कर लीजिए। तो कर लिया मैं सारा कुछ। अब उसके बाद में बारी आता है कि इसका डिटेल। तो सबसे पहले आप रखिए सीरियल नंबर, तो एस एन मैं यहाँ रखता हूँ S N number, serial number, ठीक है। उसके बाद मैं रखता हूँ नेम, उसके बाद मैं रखता हूँ सैलरी, कि कम सैलरी क्या है। उसके बाद मैं लिखता हूँ वर्किंग डे। वर्किंग डे में थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो आप यहाँ से इस तरह से इसे बढ़ा सकते हैं, तो ज़्यादा हो गया वर्किंग डे। उसके बाद लिखता हूँ अमाउंट, मतलब कि वर्किंग डे अमाउंट होगा। अब इसको बढ़ाना है तो आप यहाँ से इसको बढ़ा लीजिए, बाहर एक बार क्लिक कीजिए और इसको सेल को पूरा कर लीजिए, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद में अमाउंट के बाद में आ गया ओवर टाइम। ओवर टाइम को भी बढ़ाना है तो आप यहाँ से बाहर क्लिक कीजिए एक बार, फिर क्लिक करके यहाँ से बढ़ा लीजिए ओवर टाइम, क्योंकि कंपनी में ओवर टाइम भी लगाया जाता है ओवर टाइम। फिर ओवर टाइम डे, उसके बाद में बात आता है ओवर टाइम डे के बाद में over time amount, over time amount, over time amount के में आता है total, total amount. Total amount के बाद में आता है बारी ईएसआई का। तो ईएसआई कितना परसेंट करता है, तो ईएसआई इसको कम ही रख लेते हैं, इतना बहुत है। उसके बाद में बारी आता है तो ईएसआई कितना परसेंट करता है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं वन परसेंट, जितना भी है आप वन परसेंट काटते हैं, जितना भी काटते हैं आप देखिए आपकी कंपनी में कितना रूल्स है। उसके बाद में आता है फंड, तो फंड यहाँ पर नाइन परसेंट रख लेता हूँ मैं। उसके बाद आता है ग्रोस टोटल कि आप कितना पेमेंट देने वाले हैं कैश हाथ में। तो ये सीट तैयार हो गया। तो यहाँ पर मैं रख लेता हूँ वन, और चाहे तो आप यहाँ से सीरियल नंबर के हिसाब से टाइप कर सकते हैं। तो इस तरह से क्लिक किए और फिर सीरियल पे क्लिक किया तो सीरियल नंबर ऑटोमेटिक बन गया। यहाँ पर मैं नाम अपना ही सैलरी बना लेता हूँ, तो यहाँ लिखता हूँ चंदन, चंदन। तो नाम को थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ ताकि आसानी से टाइप हो जाया करेगा। तो नाम को ज़्यादा ही बड़ा रखिएगा, चंदन, चंदन कुमार, ठीक है। सैलरी मेरा मान लीजिए कि मेरा पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी है, या फिर बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार, जितना भी एक्स वाई जेड मान लीजिए पंद्रह हज़ार रुपये मेरा सैलरी है। तो सैलरी के हिसाब से इतना जगह बहुत है। इसको आप सेंटर में कर लीजिए ताकि सेंटर में शो करे। सबको सेलेक्ट करके इधर अमाउंट वगैरह को सबको सेंटर कर लीजिए, यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए ताकि सबको सेंटर में आए, ठीक है। वर्किंग डे, मेरा काम करने का समय, तो मैं टोटल में बीस दिन काम किया हूँ, ज़्यादा काम नहीं किया हूँ, ठीक है। वर्किंग डे अमाउंट मुझे निकालने पड़ेगा। ओवर टाइम, तो ओवर टाइम मेरा है टोटल 48 आवर्स, मतलब कि अड़तालीस घंटे। तो डे फार्मूले से निकलेगा, ओवर टाइम अमाउंट फार्मूले से निकलेगा, सब कुछ फार्मूले से निकलेगा। बस यहाँ पर सैलरी और डे और ओवर टाइम, मतलब तीन ही चीज़ होगा ना अपना, कि मेरा सैलरी कितना है, मैं कितना दिन काम किया हूँ और कितना घंटा ओवर टाइम लगाया हूँ। बाकी टोटल सारा कुछ इसमें, यदि इसमें आपको कॉलम एक और ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि इसमें ग्रोस टोटल हो गया, उसके बाद में यदि आप किसी को एडवांस दिए हैं तो एडवांस का कॉलम करके आप माइनस कर सकते हैं। तो लेकिन इतना जब फार्मूला लगा लीजिएगा तो इसको भी समझ जाइएगा एडवांस वाला। तो चलिए पहले हम इस पर काम करते हैं। अब बारी आता है कि मेरा जो अमा जो वर्किंग डे अमाउंट है वो कितना बनेगा। तो यहाँ मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर जाता हूँ और फार्मूला लगाता हूँ। तो सबसे पहले करता हूँ बराबर और उसके बाद में करता हूँ ब्रैकेट। तो देखिए कैसे काम करता है ये फार्मूला। तो यहाँ पर जो 20 दिन है और 15 दिन है, तो इसका जो मंथली डे है, तो सबसे पहले मैं लूँगा सी सिक्स, सी सिक्स देखिए सी इधर से है, कॉलम और रो है जो सिक्स है, तो सी सिक्स देखिए ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, सी सॉरी सी सिक्स, तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद में मैं गुना का साइन डालूंगा इस पर, मार्क सॉरी नाइन के ऊपर है गुना कीबोर्ड का। देखिए उसके बाद में करना है हमें डी सिक्स को, डी सिक्स एक समझिए कि एक मैथ है जिस तरह से पेन पे निकालते हैं, और डिवाइड करूंगा मैं यहाँ से कि आपस में दोनों गुना कर दिया, डिवाइड कर दिया तीस से। यदि आपका तीस का महीना है तो तीस लिखिए, यदि इकतीस का महीना है तो यहाँ पर इकतीस लिखिए, यदि आपका अट्ठाईस का महीना तो यहाँ पर अट्ठाईस लिखिए। तो यहाँ पर अभी हमारा है तीस का महीना तो तीस का, या फिर इकतीस का महीना तो इकतीस, जो भी है। अब तीस लिख लेता हूँ, ब्रैकेट क्लोज करता हूँ और एंटर करता हूँ। तो टोटल मेरा बीस दिन का अमाउंट बना दस हज़ार रुपये। दस हज़ार रुपये मेरा टोटल अमाउंट बन रहा है। वैसे भी आप मैथ लगाइए, मैं इजी स्टेप इसलिए डाला हूँ ताकि आप लोगों को साथ साथ में पता लगे कि आंसर सही आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में over time day, over time घंटा, तो अड़तालीस घंटा। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि आठ से हम डिवाइड कर देंगे, क्योंकि जो हमारा जो कंपनी में जो वर्किंग डे होता है आठ घंटे का होता है। यदि आपको दस घंटा है तो आप यहाँ दस घंटे लगाइएगा। तो मैं करता हूँ यहाँ बराबर, फिर ब्रैकेट, उसके बाद मैं लेता हूँ एफ सिक्स, एफ सिक्स क्योंकि एफ वाला कॉलम है और रो जो है सिक्स है, तो एफ सिक्स सेलेक्ट हो गया। उसके बाद में डिवाइड करता हूँ, यदि आपके कंपनी में या आपके कर्मचारियों को आठ घंटे के हिसाब से सैलरी लगाया गया है तो यहाँ पर आठ टाइप कीजिए। यदि दस घंटे के हिसाब से सैलरी लगाया है तो दस घंटे टाइप कीजिए। यदि बारह घंटे के हिसाब से सैलरी लगाया गया है पंद्रह हज़ार रुपये तो यहाँ पे बारह घंटे टाइप कीजिए। लेकिन हमारे हिसाब से आठ घंटे के हिसाब से लगाया गया है तो आठ का, उसके बाद में ब्रैकेट क्लोज और फिर मैं करता हूँ एंटर। तो यहाँ पर मेरा छः दिन बन गया ओवर टाइम। तो फ्रेंड्स मैं बताना चाहता हूँ कि सिर्फ एक आदमी के लिए आपको इतना फार्मूला लगाना है, बाकी जितना भी आप नीचे ऐड करते जाइएगा सबका ऑटोमेटिक निकलने जा, निकलता रहेगा, फार्मूला लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बनेगा ओवर टाइम अमाउंट, तो सेम वैसे ही फार्मूला लगेगा, यहाँ पर बराबर कीजिए ब्रैकेट और उसके बाद में C two, salary main salary यही है ना, इसी से हमारा ओवर टाइम का ही बनेगा ना, तो सी टू देखिए सॉरी सी सिक्स है तो सी सिक्स। और हमें पहले बार हम 20 दिन के हिसाब से काम किए थे तो उसका लिए, अब हमारा छः दिन का ओवर टाइम है तो हम इसको लेंगे, तो इसको क्या करेंगे, गुना G two divided thirty bracket close और एंटर। तो देखिए यहाँ पर जीरो आ रहा है, तो जीरो आने का कारण क्या है, तो यहाँ पर जी टू में लिखा हूँ जो कि मुझे जी सिक्स लिखना चाहिए था, तो मैं यहाँ पर जी सिक्स कर लेता हूँ, ठीक है। तो आ गया तीन हजार रुपये। देखिए तीन हजार रुपये आ गया। अब हमारा टोटल बना दस और तीन तेरह हजार। तो टोटल अमाउंट को क्या करना है, बस यहाँ पर क्लिक कीजिए टोटल अमाउंट पे, यहाँ पे क्लिक कीजिए बराबर ब्रैकेट आप ई सिक्स, ई सिक्स क्योंकि जो सेल नंबर है ई सिक्स है, प्लस एच सिक्स क्योंकि तीन हजार जो है एच सिक्स में है, H six bracket close and enter, क्योंकि मैं प्लस का निशान बीच में लगाया हूं तो आपस में दोनों प्लस होकर ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो तेरह हजार। अब आता है E S I one percent का, तो ई एस I का फार्मूला कैसे लगेगा, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए बराबर bracket E two, total amount कितना बना अपना ई टू ई टू हमें सॉरी ई सिक्स ई सिक्स हमें इसलिए लेना है क्योंकि हमारा ओवर टाइम को कभी भी ई एस I fund से नहीं मुकाबला किया जाता, कभी नहीं जोड़ा जाता। हमेशा ग्रॉस टोटल या बेसिक पे जो होता है उसी से ई एस I निकाला जाता है। तो बेसिक पे जो बन रहा है हमारा अमाउंट बन रहा है ई सिक्स में, तो ई सिक्स यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, ई सिक्स के बाद में आपको बस गुना का साइन डालना है और जितना परसेंट आपका ई एस I लगता है, जैसे one percent, ten percent, two percent, तो यहाँ पर मैं वन परसेंट टाइप लिखिए कीबोर्ड से, आप शिफ्ट एफ फाइव प्रेस करके परसेंट लगा लीजिए, वन परसेंट यहाँ पर टाइप कीजिए, अब ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो देखिए दस हजार के हिसाब से वन परसेंट सौ रुपया बिल्कुल सही सही आ गया ई एस I. अब बात आता है फंड, तो सेम टू सेम वैसा ही फार्मूला है जैसा हमने ई एस I में लगाया था। तो यहाँ पर हम करेंगे फंड का, तो यहाँ पर क्लिक किए, बराबर ब्रैकेट ई सिक्स गुना नौ परसेंट, नाइन परसेंट यहाँ पे ई एस I cut रहा है, फंड कट रहा है, तो फिर यहाँ पर करेंगे नाइन परसेंट टाइप और ब्रैकेट क्लोज, फिर एंटर। देखिए अब सौ रुपये और नौ सौ रुपये फंड और सौ रुपये ई एस I, ठीक है, जो कि मेडिकल के लिए काटा काटा जाता है, और फंड होता है जो आपके फंड के लिए, जो आपके आगे चल के भविष्य में काम आता है, ठीक है। तो ये नौ सौ रुपये, तो टोटल सौ नौ सौ। अब हमें क्या करना है कि अब जितना पेमेंट देना है हमें अपने वर्कर को या फिर एम्प्लॉयर को, तो उनको इन इससे इन दोनों को माइनस कर देना होगा। तो क्या करना है, क्लिक करना है बराबर ब्रैकेट, ठीक है, I six I six minus J six minus K six bracket close और एंटर। तो बारह हजार रुपये, मतलब तेरह में से सौ माइनस और नौ सौ माइनस, के फार्मूला यहाँ पे माइनस माइनस लगा गया, तो टोटल इतना निकल गया। यदि फ्रेंड्स आपको, यदि आप किसी को एडवांस दिए हैं, एडवांस आप दिए हैं, तो आपको क्या करना होगा कि एक एडवांस का कॉलम बना लेना होगा यहाँ पर, और उसको बीच में भी माइनस करना होगा। जैसे कि आप फंड से माइनस किए हैं तो बीच में उससे भी माइनस करना होगा। तो यहाँ से यदि मान लीजिए, चलिए मैं बना ही लेता हूँ, यहाँ पर राइट क्लिक करता हूँ इंसर्ट, और यहाँ करता हूँ एडवांस, एडवांस, क्योंकि एडवांस दिए जाते हैं, लोग लेते हैं, तो एडवांस, तो यहाँ पे करता हूँ फाइव थाउजेंड, ठीक है, और यहाँ पर करता हूँ साथ में इसको फार्मूले में माइनस एल सिक्स एंटर, तो यहाँ पे देखिए सात हज़ार रुपये हमें पेमेंट आ गया। यदि यहाँ पे जीरो होता तो ऑटोमेटिक बारह हज़ार, तो यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये दिए एडवांस तो सात हज़ार रुपये। अब आपको फार्मूले पे कुछ भी कहीं भी कुछ बना, जैसे सीट बना है इस पर आपको कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है, बस ऐसे लिखिए राम कुमार, ठीक है, सैलरी उसका बीस हज़ार, ठीक है, ओवर टाइम अमाउंट पच्चीस या फिर छब्बीस कीजिए, ठीक है। उसके बाद में वर्किंग डे छब्बीस, ओवर टाइम घंटा आप यहाँ पे डाल दीजिए बीस या पचास या अठहत्तर घंटे। अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इस लाइन को क्लिक कीजिए, ऐसा खींचिए, देखिए ऑटोमेटिक आ गया। यहाँ पे क्लिक करके खींचिए, ऑटोमेटिक आ गया। इसको क्लिक करके, ये सब क्लिक करके ज़रूरत नहीं ओवर टाइम अमाउंट, बस ड्रा करके खींचते जाइए, आपका निकलता जाएगा। देखिए ऐसे खींच दिया गया और ये यहाँ से ऐसे ब्लैक करके जब, जब आप यहाँ पे क्लिक करें, जब ब्लैक कर्सर बने तो खींचिएगा तो अपने आप सारा कुछ कॉपी हो जाएगा। अब देखिए, अब एक मैं S H Y M Shyam Kumar, ठीक है, उसका सैलरी है बारह हजार रुपये, ठीक है, ओवर टाइम डे है इसका, over time work, oh sorry working day है इसका अठारह दिन। तो बस बाहर एक बार क्लिक कीजिए, देखिए सब कुछ ऑटोमेटिक यहाँ तक आंसर आ गया। और यहाँ पर ओवर टाइम अमाउंट घंटा आदि मैं डाल देता हूँ पैंतीस घंटा, एंटर करता हूँ तो देखिए सब कुछ इसका डिटेल, सैलरी कितना बना, क्या बना, ऑटोमेटिक जनरेट हो गया। तो इसके बाद में आपको यदि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करके जाइएगा। और अगला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आगे मैं आपको इसमें ऑटोमेटिक सर्टिफिकेट टाइप का, जैसे कि एक, जैसे एक वर्कर है तो उनका एक अलग से स्लिप पूरा जनरेट कैसे हो जाए, पूरा बिल कैसे तैयार हो जाए कि उनका इतने तक काम है, पूरा डिटेल कैसे जनरेट हो जाए, उसके बारे में आपको बताऊंगा कि किस तरह से वो फंक्शन बनाया जाता है। तो बहुत ही बढ़िया फंक्शन है, तो उसके बारे में सीखे तो इतना एडवांस फंक्शन अब शायद ही आपको यूट्यूब पे मिले, तो उसके बारे में तैयारी कर रहा हूँ, आप लोगों को ईजी तरीके से बताऊंगा। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, यदि अच्छा लगा तो हो सके लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा नए यदि आप हैं तो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।